खुशनसीबी का शहर रूपड जाना जाता था एक बहुत ही दानिशमंद होनहार नौजवान की शकल में कहा जाता था कि आसपास के दस गाओं में उस जैसा होश्यार और बहादुर शक्स कोई नहीं है एक दिन रूपड आग के अलाओं के पास बैठा था अपने दूसरे दोस्तों के साथ एक सिपाही के हौसले मंद कारनामों को सुनते हुए जो उनके गाउं से गुजर रहा था और ये सिपाही की कहानी का सबसे दिल्चस्प हिस्सा था खुश्नसीबी का शहर? वो यासा शहर हो भी सकता है क्या? मुझे तो नहीं लगता ओ हाँ, ये मुझूद है एक उंचे पहाड की चोटी पर बसा है सुरज की तरह चमकता हुआ उसके सबी बड़े-बड़े मिनार खालिस मजबूत सोने के बने है हाँ, इतना सोना और दौलत है कि ये वहाँ के लोगों के लिए परिशानी का सबब है कि वो इसका क्या करें इसलिए वो बस सोने की चीज़े बनाते हैं और जब वो इससे उखता जाते हैं तो वो नए बना लेते हैं नए बरतन, नए जेवर, नए इमारते पुरानी चीज़ें बस धा दी जाती हैं और सफाई करने वाले मुलाजिम उसे कुड़ेदान में डाल देते हैं क्या? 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 थोड़ा सोना उन्हें हमारे पास पेजने दो उसे बात करने दो, आगे सुनाओ सिपाई आगे सुनाओ, हमें तफशील से बताओ शुक्रिया, खैर, दोलत और फल साजा करने के लिए दिल की जरूरत होती है पर उनकी पास बस है तो सोना, देवरात जो पूरी गलियों में बिखरे हैं यहां तक की गलियों की मिट्टी भी सोना है और जिसमें इतना बड़ा बेशकिमती पत्थर चमक रहा है जो रात के आस्मान से भी बहुत ज़्यादा रोशन है मुझे यकीन है कि इस चेहर के लोग बस रक्स और मौसिकी में ही अपना वक्त बिताते होंगे क्योंकि उन्हें काम करने की जरूरत ही नहीं पड़ती होगी ओ, हाँ, और वो सबसे उम्दा खाना खाते होंगे कि लिए क्या वो शहर इस तरह का दिखता है यह तो बहुत ही खुबसूरत है जैक यह बहुत खुबसूरत है जैक का शहर और उसका सोना इतरह खुबसूरत होता हमें सोने के मुतालिक बताओ सबी गर सोने के बने हैं, खिडकियों की दहली इस हीरे की बनी है सडके बनी है चादी और प्लेटी रमसे और उनकी बजरी है धेर सारे बेश किमती पत्थर वो इतने ज़ाधा चमकते हैं कि घरों में या शेरों में रोचनी जलाने की ज़रूरती नहीं पर कोई वहां कैसे जा सकता है दो तरीके हैं एक तो बहुत ही खौफनाग है रास्ते के पत्थर इतने चुबने वाले हैं कि वो तुम्हारे पाओं बर्बाद कर देंगे और बहुत ही बेतसवर खौफ जैसे बहुत ही बड़े दलदल के तराव और फिसलने वाली ढ़लाने जो बहुत ही गेरी नदियों में जाकर गिरती है जो तुम्हारे रास्ते को रोक देंगी तो चाहे आप शहर पहुँच भी जाएं तो आप इतने ठके और बेजार हो चुके होंगे कि आप में बिल्कुल ताकती नहीं रहेगी और दूसरा रास्ता? वो कुछी दिनों में आपको खुश नसीबी के शहर में पहुँचा देगा पर तुम्हें… बहुत हो गया, मुझे वो रास्ता दिखाओ, मैं उस शहर जा रहा हूँ इतने उतावले मत हो, कम से कम मुझे तुम्हें बता लेने दो मैंने बस बहुत सुनलिया सिपाही, और मैं किसी भी बात को अपने फैसले को कमजोर नहीं करने दूँगा मैं अभी जा रहा हूँ क्या कहा अभी? मैं इंतजार महीं कर सकता तैर रूपर्ट खुशनसीवी के शहर पहुचने के लिए इतना उतावला था कि उसे ये भी नहीं सूझा कि वो अपने दोस्तों और अपने घरवालों को अलविदा कहे रूपर्ट सिपाही के साथ एक जंगल में पहुचा और वहाँ सिपाही ने उसे बाकी का रास्ता दिखाया रूपर्ट अपने रास्ते पर जाने के लिए इतना उतावला था कि वो सिपाही का शुक्री आदा करना भी भूल गया उसने कुछ फासला तै किया और वो एक दरिया के साहिल पर आया एक अजीब सा लगने वाला मला किनारे पर इंतजार कर रहा था क्या तुम मुझे उस पार लेकर चलोगे इसकी लिए तुम्हें पचास चानी के सिक्के देने होंगे क्या मुझे देखकर ऐसा लगता है कि मैंने अपनी पूरी जिन्दगी में इतने पैसे देखे होंगे माफ करना सिक्के नहीं तो सवारी नहीं महरबानी करके हुजूर मैं खुशनसीबी के शहर जा रहा हूँ वहां से वापस आकर आपको जो चाहिए मैं आपको वो दूँगा कोई भी वहां से दोलत लेकर वापस नहीं आया है अगर तुमारे पास चानी के सिक्के नहीं है तो फिर तुम मुझे अपने दिल का एक टुकणा दे दू क्या? तब तो मैं मर जाओंगा ओ, तोश्ट में किसे दिलचस्पी है मेरा मतलब है तुमारे दिल का जस्पाती हिस्सा मलाह ने बासुरी निकाली और एक अजीब और गरीब धुन बचाई रूपर्ड की छाती से कुछ चिंगारिया निकली और बासुरी में दाखिल हो गई तो रूपर्ड कश्थी में बैठा और उसे दरिया के पार पहुचाया गया इसके बाद रूपर्ड एक पहाड पर चढ़ा और जब वो जोटी पर पहुचा तो एक और शक्स जो बिल्कुल मला की शकल का था वहाँ पर खड़ा था रूपर्ड देख सकता था शेहर के सोने के मीनार एक लंबे टिढ़े मिड़े जंगल के रास्ते के पार पर अजीब बात है उसे वैसा जोश महसूस नहीं हुआ जैसा पहले था उस वाक्या के बाद जब से मलला ने उसके दिल से थोड़ी चिंगारिया निकाल ली थी रूपर्ड को बहुत वजन सा महसूस हुआ जैसे वो खाली जगा पत्थर बन गई हो तुम्हे गुजरने के लिए पैसा देना पड़ता है देखे मेरे पास चांदी के सिक्के नहीं हैं क्या मेरे दिल का एक टुकड़ा काफी रहेगा हाँ ये काफी होगा उस मलला की तरह ही इस शक्स ने भी एक बासुरी निकाली उस पर एक अजीब औ गरीब धुन बजाई और रूपर्ट की चाती से सुनहरी चिंगालिया निकल कर बासुरी में आई अजीब बात है बजाए खुशनसीबी के शहर के करीब पहुचने की खुशी महसूस करने के रूपर्ट को एक वजनी पत्थर सा खालिपन महसूस हुआ जिसे वो बया नहीं कर सकता पर उसने अपना सफर जारी रखा जल्द ही रूपर्ट खुशनसीबी के शहर के बुलंद फाटक के सामने था और बिल्कुल वैसे ही जैसे सिपाही ने बताया था वो बड़ा सफाटक खालिस सोने का बना था और जिस पर जड़े थे बहुत ही शानदार चमकते हीरे और जवाहरात जिसका कभी किसी ने तसवर नहीं किया होगा रूपर्ट ने दाखिल होने की कोशिश की पर उसे एक दर्बान ने रोका जो बिलकुल मला की तरह और पहाड़ वाले शख्स की तरह लग रहा था रुक जाओ, तुम्हें गुजरने के लिए पैसा देना होगा क्या तुम भी मेरे दिल का एक टुकडा लोगे? पहले की ही तरह दर्बान ने भी बांसुरी निकाली और उस पर वही अजीब और गरीब धुन बजानी शुरू कर दी रूपर्ट को अजीब महसूस हुआ कुछ नसीबी का शहर ठीक उसके सामने था और उसमें दाखिल होने पर ना तो उसे कोई जोश महसूस हुआ और ना ही कोई खुशी रूपर्ट सोचने लगा कि क्या ये इसलिए है कि वो अपने दिल से कीमत चुका रहा है और ये खौाहिश कि उसका पूरा दिल ना चीन लिया जाए और इसी वज़े से उसकी छाती में एक छोटी सी चिंगारी बाग भी रही और वो बासुरी में उड़कर नहीं गई अटक खुल गए और रूपर्ट दाखिल हुआ शेहर बिलकुल वैसा था जैसा उस से पाही ने बताया था पर उसमें कुछ भी जोश भरा नहीं लगा रूपर्ट ने एक शक्स को गुजरते देखा और वो मुस्कुराया वो शक्स पलट कर नहीं मुस्कुराया और खाली नजरों से उसने रूपर्ट की ओर देखा रूपर्ट आगे बढ़ा और उसने देखा कि एक मेज पर सबसे लजीज पकवान पर उसे गए हैं के साज जो बहुत से सोने और जवारातों से बने हुए थे पर कोई उन्हें नहीं बजा रहा था सफाई करने वाला मुलाजम आया और उसने उन्हें एक सोने की गाड़ी में डाल दिया अफसूस की बात है इसके बाद रूपर्ट ने एक जोहरी को देखा जो सोने का बरतन बना रहा था उसका हर एक बरतन एक जैसा लग रहा था अफसूस की बात है किसी के लिए उस कारीगरी की क्या कीमत जो कुडे दान में डाल दिया जाएगा सिर्फ इस बात के लिए कि ये बहुत जादा है रूपर्ट ने देखा उन तमाम जजबात से महरूम दिल से महरूम चहरों को जो उसके आसपास थे वहाँ कोई खुशी, कोई मुस्कान नहीं थी और आखिरकार उसे इस बात का इल्म हुआ कि अपने दिल से कीमत चुकाने के क्या माइने होते हैं और ये बस उसे एक चिंगारी की वज़े से था जो उसकी चाती में रह गई थी कि वो कम से कम थोड़ी मायूसी तो महसूस कर सकता था उस इलाके के लोग जिनके अंदर कोई दिल बाकी नहीं रह गया था वो कुछ भी महसूस नहीं कर पा रहे थे सिवाई खाली बन के इस इलाके में इस तमाम सोने की वज़े से लगता था ये लोग पत्थर की हो गए हैं रूपर्ट इस तरह से जीना नहीं चाहता था उसने घर जाने का फैसला किया मैं घर जाना चाहता हूँ अपने दोस्तों और अपने घर वालों से मिलना चाहता हूँ जिस पल उसने ये कहा वो तमाम चिंगारियां जो दर्बान ने उसके दिल से ले ली थी वो वापस उसकी चाती में उड़कर आ गई रूपर्ट अब थोड़ी खुशी महसूस कर सकता था अपने घरवालों और दोस्तों से दुबारा मिलने पर जब पहाड के शखस ने उसके दिल में उसकी चिंगारियां वापस की रूपर्ट का दिल खुशी से धड़कने लगा और जब तक के मल्ला ने उसकी चिंगारियां वापस की रूपर्ट का क्रीबन अपने दोस्तों और घरवालों से मिलने दोड़ा चला गया अम्मी, अब्बा, मैं आप से बहुत शर्मिंदा हूँ हाई रूपर्ट मेरा बेटा तुम वापस आ गए, तुम है वापस देखकर बहुत खुशी हुई ए, तुम वापस आ गए मैं तुम सबसे बहुत शर्मिंदा हूँ सोने के लिए मेरी लालच ने मुझे अंधा कर दिया था अब मैं जान गया हूँ कि ये दौलत बेकार है अगर इसके साथ खुशी के जजबात नहीं आते और खुशी सिर्फ और सिर्फ आती है तीन चीजों से नमबर एक, जब हम अपनी हली में समहाल कर रखें और अपना दिल भी, चाहे हम अमीर हों या ना हो नमबर दो, जब हमारे पास लोग हों जिनके साथ हम हस सके और रो सके और तीन, जब हम एक मकसद से आमादा हों और एक दूसरे की परवा करते हों अगर हमारे पास बस सोना और दौलत ही होती तो हमारे दिल भी पत्थर के बन जाते बिलकुल खुशनसीबी के शहर के लोगों की तरह और इस तरह रूपर्ट एक दानिश्मन नौजवान बनकर खुशनसीबी के शहर से वापस आया ये सच है, है न? अगर जिन्दगी में तुम्हें इंतखाब करना पड़ता उन लोगों को जिनसे तुम महबबत करते हो और दुनिया के सारे सोने के बीच, तो तुम किसका इंतखाब करोगे? सोना तब ही अच्छा होता है, जब ये महबबत के साथ आता है